नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल ajaydhewanahp में। देखिए दोस्तों, मैं न्यू टॉपिक से, बिल्कुल नया टॉपिक से वीडियो लेकर आया हूं आपके लिए। मैं इसके अंदर आपको बताऊंगा कि जो हमारे देश में आज तारीख 5 अप्रैल 2020 को शाम 9 बजे से नौ बजकर नौ मिनट तक दिए क्यों जलाए गए हैं, वो सभी बातें इस वीडियो के अंदर बताता हूं मैं एज ए प्रूफ, क्योंकि मैं एक एज ए जागरूकता की ये वीडियो लेकर आया हूं आपके लिए, ठीक है। इसको इतना शेयर करो कि सभी लोगों को पता चल जाए कि इसके रीज-, पीछे रीजन का क्या रहा था, क्यों माननीय श्री प्रधानमंत्री ने ये आग्रह किया था मो-, मोमबत्ती या दिए जलाने के लिए और अपनी लाइटों को ऑफ करने के लिए। वो सभी बातें इस वीडियो के अंदर करेंगे, ठीक है। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों को पता चल जाए। चलिए बात करते हैं आगे फिर। देखिए दोस्तों, ये कटिंग देख रहे होंगे आप अखबार की, नया संकट 9 मिनट बत्ती बंद की तो बत्ती गुल। यानी कहने का मतलब ये है, अगर 9 मिनट आपने दिए जलाए तो उससे क्या होता है, वो साइंटिफिक रीज़न भी है इसका, और दो प्रकार के रीज़न यहाँ पे दोस्तों काम करते हैं। एक तो साइंटिफिक रीज़न ये है, वो साइंटिफिक रीज़न मैं आपको आगे बताऊंगा, और दूसरा है ये कि देश के अंदर जो देशवासियों की एकता है वो दर्शा, दर्शाती है दिए जलाने से, ठीक है। इसके अंदर कटिंग में आप पढ़ रहे हैं, सिर्फ लाइट ही बंद करें, उपकरण नहीं, वरना ग्रिड ही बैठ जाएगा। देखिए दोस्तों, प्रधानमंत्री ने, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ये कहा था कि भाई सभी अपनी लाइट्स को ऑफ कर दें, तो जनता इस चीज़ का गलत, अ, मतलब न समझे कि अगर वो सभी उपकरण या लाइट को बंद कर देगी तो जो पावर ग्रिड हैं, जिनसे हम इलेक्ट्रिसिटी लेते हैं, पावर आती है हमारी, तो वो उनके ऊपर ज़्यादा प्रेशर हो जाएगा और वो ख़राब भी हो सकते थे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, इसके अंदर यही बताया है, विद्युत मंत्री आर के सिंह ने बताया है ये, ठीक है। और ये सभी बातें पावर ग्रिड के बारे में बताई गई हैं। चलिए आगे करते हैं, मैं आपको मेन बात बताऊंगा कि इसके पीछे क्या रीज़न रहा था। देखिए दोस्तों, एक कटिंग ये भी दिखानी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। प्रिय ज्ञानी व्यक्ति, कृपया इस पर भी नज़र डाल लो एक बार। ये कुछ देश दिए हैं जो कोरोना वायरस से पीड़ित देश हैं, कोरोना वायरस महामारी से पीड़ित देश हैं, उनके बारे में। देखिए दोस्तों, अमेरिका की जो जनसंख्या है, कुल जनसंख्या 33 करोड़ है और उसके अंदर जो पीड़ित है कोरोना वायरस से 2,45,000 पीड़ित हैं। इटली के ये हैं, देख रहे हैं आप, ईरान के ये हैं, चीन के ये हैं, स्पेन के ये हैं, फ्रांस के ये हैं, और जो दोस्तों भारत के हैं 133 करोड़, यानी लगभग चीन के बाद दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा जनसंख्या है, और उसके अंदर मात्र 2500 ऐसे केस आए हैं कोरोना वायरस से पीड़ित। तो उसके अंदर साइंटिफिक रीज़न बताऊंगा मैं कि श्री मान-, माननीय नरेंद्र मोदी जी ने ये क्यों कहा था कि दिए जलाने के लिए। देखिए ये पढ़ रहे हैं आप, नरेंद्र मोदी पर सवाल उठाना बंद कर दो, उस महान महामानव के उचित कदमों की वजह से ही आज भारत देश कोरोना से बड़े स्तर पर होने वाले कुप्रभाव से बचा हुआ है, ठीक है। उसने, उसने तो ताली थाली बजवाकर, यानी थालियाँ बजवाकर, दिए जलवाकर ही कोरोना पर काबू पा लिया है, जबकि इटली और अमेरिका भी विश्व स्तरीय स्वास्थ्य सुविधाओं के साथ, यानी इटली सबसे ज़्यादा मेडिकल सुविधाओं के अंदर नंबर वन पे है, ठीक है, के साथ कुछ नहीं कर पाए। ये है मेरे प्रधानमंत्री की ताकत। है देखिए दोस्तों, मैं किसी व्यक्ति विशेष की यहाँ पे बड़ाई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जिस ओहदे पे वो बैठे हैं, जिस प्रकार का वो काम कर रहे हैं, तो ये काम उनका सराहनीय है, ठीक है। बिना बात विरोध करके दुनिया के सामने अपनी फजीहत मत कराओ, आंकड़ों के आधार पर बात करो, हवा में नहीं। हम दिए जलाते रहेंगे और सबकी जलाते रहेंगे, ठीक है। इन बात पे आप गौर मत करिए, कृपया अपने कुतर्क ना दे, भारत माता की जय, ठीक है। एक ये कटिंग आपने पढ़ ली, सारी सारी बातें करती इस वीडियो के अंदर। एक ये मैसेज आया था मेरे पास बिजली विभाग का, सभी बिजली उपभोक्ताओं से अपील है, पाँच अप्रैल को रात नौ बजे लाइट बंद करते समय अन्य बिजली उपकरण, गीजर, रेफ्रिजरेटर, पंखे आदि को चालू रखें। वो यही रीज़न था कि पावर ग्रिड पर प्रेशर ना आए। ऐसे कर, करके बिजली आपूर्ति में किसी भी बाधा से बचने में बिजली निगमों की सहायता करे, बिजली वितरण निगमों द्वारा जनहित में जारी, ठीक है। ये मैसेज आया था, फॉरवर्ड दिस मैसेज, ठीक है। अब मैं मेन बात बताने वाला हूँ आपको कि क्या इसके पीछे रीज़न है। देखिए दोस्तों, सबसे पहला रीज़न तो साइंटिफिक रीज़न ये है कि एक मोमबत्ती दो किलो कैलोरी गर्मी देती है, ठीक है। एक मोमबत्ती दो, फिर आई रिपीट, दोबारा रिपीट करता हूँ मैं, एक जो मोमबत्ती है या फिर दिया है दो किलो कैलोरी गर्मी देती है, ठीक है। एक मोबाइल फ्लैश ज़ीरो पॉइंट फाइव, एक तिल के तेल का दिया तीन किलो कैलोरी गर्मी देता है। मान लीजिए 130 करोड़ जनसंख्या, यानी हमारे देश की जनसंख्या 130 करोड़ है, और उनमें से अगर 70 करोड़ लोगों ने भी इस आदेश का पालन किया तो उसमें 35 करोड़ मोमबत्ती यानी 20 करोड़ फ्लैश और 15 करोड़ दिए जलाए गए तो 125 करोड़ किलो कैलोरी गर्मी उत्पन्न होगी। इसका मतलब आप समझ रहे हैं 125 125 करोड़ किलो कैलोरी गर्मी उत्पन्न होगी तो क्या होगा, क्योंकि कोरोना का एक ये एंटीडोट है, अगर ये यानी ज़्यादा टेम्परेचर के अंदर टिक नहीं पाता, जो कीटाणु होते हैं एनवायरनमेंट के अंदर, जो हम दिए या मोमबत्ती जलाते हैं तो उसकी लो से, लो समझते हैं आप, गर्मी से ये जो विषाणु है, कीटाणु है, ये मर जाते हैं, ठीक है। कोरोना नाम का दरिंदा तो 10 किलो कैलोरी गर्मी में ही मर जाता है, इसलिए 5 अप्रैल को सारे विषाणु मर सकते हैं अगर हम मिलकर, यानी एकजुट होकर। ये दो बातें आ गई, एक तो साइंटिफिक रीज़न हो गया, एक दूसरी बात यानी सभी देशवासियों की एकता, यानी अगर इस देश, इस आदेश की पालना की हमने सबने तो ये काम हो सकता है, ठीक है। पाँच अप्रैल को दिवाली समझ कर दिए, जैसे दिवाली पे हम दिए जलाते हैं हमारे हिंदू धर्म में, तो वैसे हमने दिए जलाए। तो इसमें दोस्तों मैंने यही बात, बात बताई है आपको कि इसके पीछे क्या रीज़न था, यानी एकजुट होकर अगर हम इस काम को करते हैं तो देखिए कितने कैल-, किलो कैलोरी जो लो है यानी गर्मी है उत्पन्न होती है। तो उससे क्या होता है कि जो कोरोना नाम का, का विषाणु है उसमें काफ़ी मतलब वो डेड हो सकता है अगर एनवायरनमेंट के अंदर फैला हुआ है तो यही रीज़न था। और जो दोस्तों पीछे जो थाली वगैरह बजवाई थी वो डॉक्टरों और जो कर्मचारी हैं, पुलिस कर्मचारी, सफाई कर्मचारी, उनके प्रोत्साहन के लिए बजवाई गई थी। और उसके पीछे एक ये रीज़न था, एक ये रीज़न था कि एनवायरनमेंट में जो कंपन पैदा होता है उससे भी कुछ फ़र्क पड़ता है। तो दोस्तों ये जानकारी मैंने सोचा कि आपको देनी चाहिए कि आपको पता चल जाए कि इसके पीछे क्या रीज़न है। पता भी होगा कुछ को, लेकिन कुछ को नहीं पता होता। तो ठीक है दोस्तों, मैं ये इसलिए बता रहा हूँ आपको। तो दोस्तों ये वीडियो बतानी थी ज़रूरी, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट किसी टॉपिक पर बातचीत होगी। तब तक अपना ख्याल रखिए और मैं आशा करता हूँ आपने ये काम किया भी होगा। तब तक जय हिंद।